हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का T S G K class YouTube channel में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर, जो आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला प्रश्न है, हल्दी घाटी किसकी रचना है? इसका सही जवाब है श्याम नारायण पांडे की रचना है हल्दी घाटी। अगला प्रश्न है, दिल्ली का राजकीय पशु क्या है? इसका सही जवाब है नीलगाय दिल्ली का राजकीय पशु है। अगला प्रश्न है, इलाहाबाद की स्थापना कब की गई? इसका सही जवाब है अठारह सौ छाछठ ईस्वी में इलाहाबाद की स्थापना हुई। अगला प्रश्न है, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? इसका सही जवाब है पारसेक दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है। अगला प्रश्न है, भारतीय शासन के प्रतीक ये शब्द सत्यमेव जयते किस ग्रंथ से लिया गया है? इसका सही जवाब है उपनिषद से सत्यमेव जयते शब्द लिया गया है। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन थे? इसका सही जवाब है इंद्र। दोस्तों, ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता इंद्र थे। अगला प्रश्न है, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा किस शहर में स्थित है? इसका सही जवाब है नई दिल्ली में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा स्थित है। अगला प्रश्न है, तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? इसका सही जवाब है ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था। अगला प्रश्न है, शिवाजी की मृत्यु कब हुई? दोस्तों, आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें।
इसका सही जवाब है 1680 ईस्वी में शिवाजी की मृत्यु हुई। दसवां प्रश्न है, कोलकाता में ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब की गई? इसका सही जवाब है अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में कोलकाता में ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की गई। अगला प्रश्न है, विश्व में चांदी सर्वप्रथम कहाँ पाई गई? इसका सही जवाब है भारत में। दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता में सबसे पहले चांदी पाई गई। अगला प्रश्न है, मुहम्मद गौरी ने पुनः लाहौर पर आक्रमण कब किया? इसका सही जवाब है ग्यारह सौ छियासी ईस्वी में मुहम्मद गौरी ने पुनः लाहौर पर आक्रमण किया। अगला प्रश्न है, कश्मीर का शालीमार बाग किसने बनवाया था? इसका सही जवाब है जहांगीर ने कश्मीर का शालीमार बाग बनवाया था। अगला प्रश्न है, काबुली बाग कहाँ स्थित है? इसका सही जवाब है पानीपत में काबुली बाग स्थित है। अगला प्रश्न है, संसार की सबसे लंबी नदी नील नदी किस झील से निकलती है? इसका सही जवाब है विक्टोरिया झील से संसार की सबसे लंबी नदी नील नदी निकलती है। अगला प्रश्न है, कनाडा के लूसी झील को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इसका सही जवाब है एमराल्ड झील के नाम से कनाडा के लूसी झील को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, श्रीलंका के घास के मैदान को क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब है पटाना श्रीलंका के घास के मैदान को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अंडमान सागर एवं दक्षिणी चीन सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? इसका सही जवाब है मलक्का जल संधि अंडमान सागर और दक्षिणी चीन सागर को जोड़ती है। अगला प्रश्न है, नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है?
इसका सही जवाब है इंडोनेशिया नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। बीसवां प्रश्न है, बायोकेमिस्ट्री में किसका अध्ययन किया जाता है? इसका सही जवाब है जीव शरीर के रासायनिक क्रियाओं का अध्ययन बायोकेमिस्ट्री में किया जाता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें।